सो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। इस वीडियो में हम प्रॉपर देखने वाले हैं कि इस मैच में कौन कौन ऐसा प्लेयर है जो बेहतरीन परफॉर्मेंस करने वाला है, आपको अपने स्मॉल लीग टीम में किस प्लेयर को लेना है, ग्रैंड लीग में आपको किसको लेना है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात कि कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाना है। और पर्सनली हम ये भी देखेंगे कि इस मैच में कौन ऐसा प्लेयर है जो मेगा ग्रैंड लीग में ट्रम्प प्लेयर होने वाला है, जो प्लेयर आपको मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन दिला सकता है। तो चलिए मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। उससे पहले Telegram चैनल में जुड़ जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, क्योंकि वहां पर जुड़ना आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर मैं आपको हर एक मैच का फ्री में टीम देता हूं, चाहे स्मॉल लीग का टीम हो चाहे ग्रैंड लीग का टीम हो। जिस टीम के साथ पर्सनली मैं खेलता हूं सेम टू सेम वही टीम मैं आपको अपने Telegram चैनल में देता हूं, और इस मैच का भी फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगा, चाहे स्मॉल लीग का टीम हो या ग्रैंड लीग का टीम हो। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी जुड़ जाना। तो यहां पर ध्यान से देखोगे ना तो सबसे पहले विकेट कीपर वाले सेक्शन में आपके पास टोटल निकोलस पूरन है, ईशान किशन है, संजू सैमसन है और जे चार्लेस है। शाई होप नहीं खेलेगा, ऑलरेडी आपको पता होगा। तो आपका विकेट कीपर वाले सेक्शन में प्रॉपर चार प्लेयर है, एक आपका निकोलस पूरन, एक आपका ईशान किशन, एक आपका संजू सैमसन, एक आपका जे चार्लेस। अब लेना किसको है, स्मॉल लीग में किसको लेना है, ग्रैंड लीग में किसको लेना है, वो मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। तो सबसे पहले यहां पर याद रखना, अगर आप स्मॉल लीग का टीम बनाते हो, सेफ खेलते हो, तो सिंपली आप अपने टीम में निकोलस पूरन और ईशान किशन दोनों को ट्राई कर लेना है। समझ में आ चुका है। स्मॉल लीग में आपको निकोलस पूरन और ईशान किशन दोनों को लेना है। लेकिन अगर आप मेगा ग्रैंड लीग खेलते हो, मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन लाना चाहते हो, तो ऑलरेडी आपको पता होगा कि मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन में आने के लिए कुछ अलग करना पड़ता है। तो सिंपली मेगा ग्रैंड लीग में आपको किसको ट्राई करना है, निकोलस पूरन, ईशान किशन तो स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन है, सेफ ऑप्शन। लेकिन मेगा जी एल में आपको किसको ट्राई करना है, एक आपका संजू सैमसन, एक आपका जे चार्लेस। ये दो ऐसा प्लेयर है जो आपको मेगा जी एल में एक तरफा विनिंग करवा सकता है। बोल सकते हो इस मैच के लिए ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है मेगा जी एल के लिए, एक आपका संजू सैमसन, एक आपका जे चार्लेस। और खास करके जे चार्लेस पर ज्यादा फोकस करना, क्योंकि दो मैच हुआ है ना उसमें ज्यादा परफॉर्मेंस नहीं किया है। और ऑलरेडी आपको पता है जे चार्लेस वेस्ट इंडीज के तरफ से वन डाउन बैटिंग करता है तीन नंबर में, और हो सकता है इस मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर दे, लेकिन लोग इसको बहुत कम लोगों ने अपने टीम में लिया है। तो एक आपका विकेट कीपर वाले सेक्शन में संजू सैमसन, एक आपका जे चार्लेस आज के मैच के लिए मेगा जी एल में ट्रंप प्लेयर हो सकता है। तो अगर आप मेगा जी एल का टीम बनाते हो तो ये दो प्लेयर अपने टीम में जरूर रखना। और अगर आप स्मॉल लीग का टीम बनाते हो तो सिंपली निकोलस पूरन और ईशान किशन को अपने टीम में रख लेना। तो मैं सिंपली यहां पर मैं आपको एक स्मॉल लीग टीम बना करके दिखाने वाला हूं। तो सिंपली मैं विकेट कीपर वाले सेक्शन में निकोलस पूरन और ईशान किशन को ले लूंगा। अब बात आता है आपका बैट्समैन वाला सेक्शन। अब बैट्समैन वाले सेक्शन में देखोगे ना तो आपके पास बहुत सारा ऑप्शन है। सूर्य कुमार यादव है, शुभम गिल है, आपका रोमन पॉवेल है, तिलक वर्मा है, सिमरन हेटमायर है, उसके बाद आपका बी किंग है। बहुत सारा बैट्समैन आपके पास आ जाता है। यशस्वी जायसवाल नहीं खेलेगा, अगर खेलता है तो मैं अपडेट कर दूंगा Telegram में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जुड़ जाना। अब लेना कब किसको है वो ध्यान से समझ लेना। तो सबसे पहले मैं इन सभी प्लेयर को एक बार हटा लेता हूं। अब देखो जो आपका सूर्य कुमार यादव है और शुभम गिल है और यहां पर आपका रोमन पॉवेल है, ये तीन ऐसा प्लेयर है ना जिसको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है और साथ ही साथ तिलक वर्मा को भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन मुझे लगता है कि तिलक वर्मा इस मैच में फ्लॉप होने वाला है, क्योंकि ये लगातार दो मैच में ना गर्दा गोल परफॉर्मेंस किया है। तो हो सकता है इस मैच में तिलक वर्मा फ्लॉप हो जाए। तो मैं बोलूंगा अगर आप मेगा जी एल का टीम बनाते हो ना तो मेगा जी एल में तिलक वर्मा को मत लेना, तिलक वर्मा को मत लेना, ये बात मेरा मान लेना, ओके ना। तो यहाँ पर मैं टोटल चार प्लेयर मैंने आपको बता दिया है, एक आपका तिलक वर्मा, एक आपका रोमन पॉवेल, एक आपका सूर्य कुमार यादव, एक आपका शुभम गिल। ये चार ऐसा प्लेयर है जिसको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है। आप चाहो तो तिलक वर्मा को स्मॉल लीग से भी हटा सकते हो, क्योंकि मेरा मानना है, मुझे लगता है कि इस मैच में तिलक वर्मा फ्लॉप होने वाला है। इसका रीजन मैं आपको दिखाता हूं। देख लो, पिछले दो मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, लेकिन इसका पहले क्रेडिट कितना था, साढ़े छह था, लेकिन अब साढ़े सात हो चुका है, यानी इसका क्रेडिट ना बढ़ चुका है। तो इस मैच में ये बंदा फ्लॉप होगा ही होगा, इस बात को लिख लेना। तो अगर आप रिस्क लेते हो ना तो तिलक वर्मा को अपने टीम से ड्रॉप कर दो, तभी आप मेगा जी एल जीतोगे। समझ में आ चुका है। एक आपका स्काई यानी सूर्य कुमार यादव, शुभम गिल और रोमन पॉवेल, ये तीन ऐसा प्लेयर है और साथ ही साथ तिलक वर्मा जिसको आप स्मॉल लीग में ट्राई कर लेना। इन तीन प्लेयर को या फिर चार प्लेयर को साथ ही साथ तिलक वर्मा को स्मॉल लीग टीम में आपको ट्राई करना है। लेकिन मेगा जी एल में कुछ अलग करना पड़ता है। तो मेगा जी एल में आपको किसको ट्राई करना है, सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूं। एक आपका सिमरन हेटमायर, एक आपका बी किंग, ये दो ऐसा प्लेयर है जिसको आपको मेगा जी एल में ट्राई करना है। खास करके बी किंग इस मैच के लिए ट्रंप प्लेयर हो सकता है, जो कि ओपनिंग करता है और दोनों मैच में फ्लॉप है, हो सकता है इस मैच में परफॉर्मेंस कर दे। तो बी किंग और सिमरन हेटमायर बैट्समैन वाले सेक्शन में ट्रंप प्लेयर रहने वाला है। और सिमरन हेटमायर कब रहेगा? जब वेस्ट इंडीज फर्स्ट में बैटिंग करता है। ध्यान से समझना, जब वेस्ट इंडीज अगर फर्स्ट में बैटिंग करेगा ना तो सिमरन हेटमायर आपके लिए ट्रंप प्लेयर हो सकता है। और विकेट कीपर वाले सेक्शन में अगर इंडिया फर्स्ट में बैटिंग करता है तो संजू सैमसन आपके लिए ट्रंप प्लेयर रहने वाला है। इस बात को दिमाग में घुसा लो, ओके ना। तो यहां पर आपका टोटल समझ में आ चुका है। बैट्समैन वाला सेक्शन में आपको कब किसको लेना है ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं बल्लेबाजी ऐप के बारे में, जो कि पर्सनली मैं यहां पर खेलता हूं। इसका सबसे बड़ा रीजन है कि इस मैच में आपको तीन लाख का मेगा जी एल बल्लेबाजी पर आ चुका है। तो अगर आपको मेगा जी एल खेलना है ना तो बल्लेबाजी पर खेलो। सबसे पहले बल्लेबाजी ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अब यहां पर मैं आपको खेलने के लिए क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि मेगा जी एल आप तभी जीतोगे ना जब मेगा जी एल में कंपटीशन बहुत कम होता है। तो बल्लेबाजी में जो मेगा जी एल है ना, खास करके तीन लाख का मेगा जी एल है और इसमें कंपटीशन बहुत कम है। तो मेगा जी एल खेलना है ना तो इसमें खेलना आपका जीतने का चांस काफी ज्यादा हो जाता है। और साथ ही साथ इसमें मात्र एक रुपया लगा करके पांच हजार तक विनिंग कर सकते हो। सोच लो, आपको मात्र एक रुपया लगाना है और पांच हजार जीतोगे। तो काफी बेस्ट तरीका है, जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना। और साथ ही साथ अगर आप बल्लेबाजी ऐप को मेरे लिंक से डाउनलोड करते हो और डाउनलोड करने के बाद अगर आप इसमें फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो मिनिमम से मिनिमम सौ रुपया भी ना, और डिपॉजिट करते समय जो डिपॉजिट कोड है बी बी टेन उसको यूज करोगे ना तो आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा रियल केस मिलता है। बोनस केस नहीं, रियल केस, जिस पैसे को आप यूज कर सकते हो कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट होने के लिए। तो बल्लेबाजी ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना। तो सबसे पहले मैं बैट्समैन वाले सेक्शन में किस प्लेयर को लेने वाला हूं वो मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं। तो मैं सिंपली बैट्समैन वाले सेक्शन में सूर्य कुमार यादव को लूंगा, शुभम गिल को लूंगा और रोमन पॉवेल को लूंगा। ये मेरा तीन कंफर्म प्लेयर है, चूंकि यहां पर मैं एक स्मॉल लीग का टीम बना रहा हूं, ओके ना। उसके बाद आपका आता है ऑलराउंडर वाला सेक्शन। अब ऑलराउंडर वाले सेक्शन में देखोगे ना तो आपके पास बहुत सारा ऑप्शन है। हार्दिक पांड्या, जेसन होल्डर, आपका काइल मेयर्स और अक्षर पटेल। आर चेस तो खेलेगा नहीं। टोटल चार प्लेयर है ऑलराउंडर वाले सेक्शन में, लेकिन लेना किसको है वो ध्यान से समझना। तो सबसे पहले यहां पर हार्दिक पांड्या और जेसन होल्डर आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है। किसमें ट्राई करना है? आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है हार्दिक पांड्या और जेसन होल्डर। और मुझे लगता है कि इस मैच में जेसन होल्डर अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकता है, इस बात को लिख लो, ओके ना। तो आप इसको इस मैच में सी एंड वी सी भी ट्राई कर सकते हो। तो हार्दिक पांड्या पहला प्लेयर और जेसन होल्डर दूसरा प्लेयर ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, समझ में आ चुका है। और मेगा जी एल के लिए आपका एक काइल मेयर्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है इस मैच में, ओके ना, जो कि ओपनिंग करेगा। और यहां पर ध्यान से देखना, दो मैच खेला है और दोनों मैच में बंदा फ्लॉप है, ठीक है, और इसका क्रेडिट कम हुआ है, तो समझ लो इस मैच में ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है। आप इसको मेगा जी एल में ट्राई करना और मैं बोलूंगा एक से दो टीम में सी एंड वी सी भी ट्राई करना, अगर चल गया ना, और मुझे लग रहा है कि इस मैच में परफॉर्मेंस करेगा, अगर कर दिया ना तो एक तरफा विनिंग करोगे, आपका टीम रैंक वन में जाने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो मेगा जी एल के लिए एक प्लेयर आपका काइल मेयर्स और एक अक्षर पटेल, ये दो ऐसा प्लेयर है अक्षर पटेल और काइल मेयर्स जो आपको मेगा जी एल में ट्राई करना है। मेगा जी एल में ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है। और फाइनल अपडेट मैं आपको Telegram में देने वाला हूं कि जो मैच होने वाला है इस मैच में कौन प्लेयर ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है, वो भी मैं आपको बताता हूं वहां पर। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जल्दी जुड़ जाना। तो मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया है, हार्दिक पांड्या और जेसन होल्डर आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, एकदम सेफ ऑप्शन है। लेकिन अगर आप मेगा जी एल खेलते हो, आपका सपना है रैंक वन में आने का, तो अक्षर पटेल और काइल मेयर्स इसको ट्राई करना मेगा जी एल में। और मैं बोलूंगा कि इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को, खास करके काइल मेयर्स को इस मैच में सी एंड वी सी जरूर ट्राई करना मेगा जी एल में, आपको एक तरफा विनिंग करा के देगा। तो इस बात को दिमाग में घुसा लेना, ओके ना। तो यहां पर मैं सिंपली करूंगा क्या, यहां से मैं हार्दिक पांड्या और जेसन होल्डर को अपने टीम में लेने वाला हूं, क्योंकि ये मेरा स्मॉल लीग का टीम है, ओके ना। ग्रैंड लीग में किसको लेना है मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया है। अब लास्ट आपका ऑप्शन बचता है यहां पर बॉलर वाला सेक्शन। बॉलर वाले सेक्शन में देखोगे ना तो आपका युजवेंद्र चहल है, कुलदीप यादव तो खेलेगा नहीं चूंकि पिछला मैच नहीं खेला था, अगर खेलेगा तो मैं Telegram में अपडेट कर दूंगा। उसके बाद अल्जरी जोसेफ, मैंने पिछले मैच में बोला था कि अल्जरी जोसेफ इस मैच में ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है और देख लो ट्रम्प प्लेयर हो गया है, अस्सी पॉइंट दिया था, समझ में आ चुका है, तीन विकेट निकाल लिया था। उसके बाद आपके पास एक आपका अर्शदीप सिंह है, आर सेफर्ड है, बहुत सारा ऑप्शन है, लेकिन आपको कब किसको लेना है वो मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं, तो थोड़ा ध्यान से समझना। एक आपका युजवेंद्र चहल, एक आपका अल्जरी जोसेफ, एक आपका यहां से अर्शदीप सिंह और एक आपका इधर से और कोई प्लेयर है ये हुसैन, ये वाला प्लेयर देख लो। ये चार ऐसा प्लेयर है, ये हुसैन, अल्जरी जोसेफ और अर्शदीप सिंह और युजवेंद्र चहल, ये चार ऐसा प्लेयर है जिसको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है। किसमें ट्राई करना है? स्मॉल लीग में ट्राई करना है। अब यहां पर मैं आपको बताता हूं, ये वाला जो प्लेयर है आर सेफर्ड, मुझे लगता है कि इस मैच में ये प्लेयर फ्लॉप होने वाला है। क्यों, इसका रीजन देख लो यहां पर, क्योंकि इसका क्रेडिट ना बढ़ाया गया है और दोनों मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, फिर भी इसका सी आर बढ़ाया गया है, तो ये बंदा आर सेफर्ड इस मैच में फ्लॉप हो सकता है। तो अगर आप रिस्क लेते हो ना तो मेगा जी एल में इसको मत लेना, इसके जगह पर कुछ ट्रम्प प्लेयर को ट्राई करना। किसको लेना है मेगा जी एल में बॉलर वाले सेक्शन में, वो मैं आपको बताने वाला हूं।
तो आर सेफर्ड को मैं बोलूंगा अपने टीम में मत लेना, रिस्क लेना है तो मेगा जी एल में। अब बॉलर वाले सेक्शन में मेगा जी एल में किसको लेना है, कौन सा प्लेयर बॉलर वाले सेक्शन में ट्रम्प प्लेयर हो सकता है इस मैच में। तो सबसे पहले आपका यहां से देख लो ओबेड मैक्यो, ये वाला प्लेयर किधर गया, ये वाला प्लेयर, और यहां से आपका मुकेश कुमार, ये वाला प्लेयर। ये दो प्लेयर बॉलर वाले सेक्शन में इस मैच में ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है मेगा जी एल में। तो अगर आप मेगा जी एल का टीम बनाते हो ना तो ये दो प्लेयर अपने टीम में जरूर लेना। और मैंने बोल दिया था आर सेफर्ड को ड्रॉप कर देना, इसके जगह पर ये दो प्लेयर आपको लेना है, किसी भी तरह से कॉम्बिनेशन आपको करना है। मेगा जी एल का टीम बनाते हो ना तो कम से कम आपको चार से पांच ट्रम्प प्लेयर को लेना ही लेना होगा, तभी आप मेगा जी एल जीतोगे, ओके ना। तो मुकेश कुमार और ओबेड मैक्यो ये दो ऐसा प्लेयर है जो मेगा जी एल में ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है, इसको ट्राई जरूर करना। समझ में आ चुका है। उसके साथ साथ आपको बल्लेबाजी ऐप पर आपको एक स्टेट्स फैंटेसी का बेहतरीन फीचर मिल जाता है। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि इसमें कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी तो बहुत लोग बोलेगा इंडिया जीतेगा, बहुत लोग बोलेगा वेस्ट इंडीज जीतेगा। तो यहां पर सिंपली एक क्वेश्चन पूछा जाता है, यहां पर क्वेश्चन देख सकते हो, पूछा गया कि क्या वेस्ट इंडीज इंडिया के खिलाफ इस मैच को जीतेगा। अगर आपको लगता है वेस्ट इंडीज जीतेगा तो आपको ट्रू पर क्लिक करना है, अपना एंट्री फी लगाना है। अगर वेस्ट इंडीज जीत जाएगा तो आप भी जीत जाते हो। अगर आपको लगता है वेस्ट इंडीज नहीं जीतेगा इंडिया जीतेगा तो आपको फॉल्स पर क्लिक करना है और अपना एंट्री लगा देना है। अगर इंडिया जीत जाएगा तो आप भी जीत जाओगे। तो आपका अपना जो नॉलेज है ना उसको बर्बाद मत करो, बल्कि अपने नॉलेज को यूज करके बल्लेबाजी अपने पैसा कमा लो। और साथ ही साथ इसमें आपको लूडो डेली लीडर बोर्ड चलता है। अगर आपको मन करता है कि जिस दिन आपको मन नहीं है मैच खेलने का तो उस दिन सिंपली इसमें लूडो खेल लो और दस हजार तक विनिंग कर लो, यानी डेली आपको दस हजार जीतने का मौका मिलता है लूडो में बल्लेबाजी ऐप पर। और इसमें आपको बहुत सारा रिवार्ड भी मिलता है। जिस प्रकार से इसमें आप फैंटेसी खेलते हो उस प्रकार से आपका लेवल बढ़ता है और हर एक लेवल में आपको एक्साइटिंग प्राइज मिलता है। तो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और लॉगिन करते समय मेरा जो रेफर कोड है ए के जोन कैपिटल लेटर में, उसको यूज करना, आपको बेहतरीन से बेहतरीन ऑफर मिलने वाला है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा बल्लेबाजी ऐप का, जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना और जल्दी से जल्दी खेलना स्टार्ट कर दो, ओके ना। तो बॉलर वाले सेक्शन में मैंने दो प्लेयर आपको बता दिया है, मुकेश कुमार और ओबेड मैक्यो, जो मेगा जी एल के लिए ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है। अब मैं अपने टीम में किसको लूंगा वो मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। तो आर सेफर्ड को तो मैं अपने टीम में नहीं लूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये इस मैच में फ्लॉप होगा, ओके ना। हो सकता है कुछ पॉइंट दे देगा वो अलग बात है, लेकिन फ्लॉप हो सकता है। अब यहां पर मैं लूंगा किसको, तो सिंपली युजवेंद्र चहल को अपने टीम में कंफर्म लूंगा, अल्जरी जोसेफ मेरा कंफर्म है और अर्शदीप सिंह मेरा कंफर्म है। ये तीन बॉलर मेरे टीम में पक्का रहेगा। यहां पर मेरा टोटल दस प्लेयर कंफर्म हो चुका है। अब मुझे अगर ग्यारहवां प्लेयर लेना होगा तो मैं किसको लूंगा, सिंपली यहां पर आपका बॉलर वाले सेक्शन में ये हुसैन भी ट्राई कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो स्मॉल लीग में आर सेफर्ड को भी ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ चुका है। या फिर आप यहां से ऑलराउंडर वाले सेक्शन में काइल मेयर्स को ट्राई कर सकते हो। तो सिंपली मेरा फाइनल टीम ये बन चुका है, आप इजी से देख सकते हो, मैं स्क्रीन पर लगा दूंगा, जिसमें आपका विकेट कीपर वाले सेक्शन में निकोलस पूरन है, ईशान किशन है, सूर्यकुमार यादव है, शुभम गिल है और रोमन पॉवेल है बैट्समैन वाले सेक्शन में। उसके बाद ऑलराउंडर वाले सेक्शन में Hardik Pandya, Jason Holder, Kyle Mayers है और आपका बॉलर वाले सेक्शन में युजवेंद्र चहल, अल्जरी जोसेफ और अर्शदीप सिंह है। ये टोटल मेरा फाइनल टीम बन चुका है और मैंने सब आपको डिटेल में बता दिया है कि कब आपको किस प्लेयर को ट्राई करना है, ओके ना। स्मॉल लीग में किसको लेना है, जी एल में किसको लेना है, सब मैंने आपको डिटेल में समझा दिया है। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात आता है सी एंड वी सी के बारे में। तो आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाना है वो मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं। तो सबसे पहले मैं बताता हूं स्मॉल लीग के लिए। तो स्मॉल लीग के लिए एक आपका निकोलस पूरन सबसे बेस्ट ऑप्शन है, ईशान किशन बेस्ट ऑप्शन है, इधर से आपका स्काई शुभम गिल बेस्ट ऑप्शन है और हार्दिक पांड्या। ये पांच ऐसा प्लेयर है, एक आपका निकोलस पूरन, ईशान किशन, सूर्यकुमार यादव, शुभम गिल और हार्दिक पांड्या, जिसको आप स्मॉल लीग में C and V C try कर सकते हो, आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। अगर आप जी एल खेलते हो, मेगा जी एल खेलते हो, तो उसमें आपको किसको C and V C try करना है, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेगा ग्रैंड लीग में। अगर आपको मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन लाना है ना, तो कहीं ना कहीं सी एंड वी सी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है मेगा जी एल में। तो मेगा जी एल में किसको आपको ट्राई करना है, मैंने बोला था ऑलराउंडर वाले सेक्शन में के मेयर्स, इसको आपको ट्राई करना ही करना है। उसके बाद अक्षर पटेल सबसे बेस्ट ऑप्शन है। विकेट कीपर वाले सेक्शन में जे चार्लेस काफी ज्यादा बेहतरीन ऑप्शन है। ऑलराउंडर वाले सेक्शन में मैंने बोला था Jason Holder C and V C try करना और बॉलर वाले सेक्शन में ओबेड मैक्यो, ये वाला प्लेयर। ये टोटल आपका पांच ऐसा प्लेयर है, एक आपका J Charles, Jason Holder, Axar Patel, Kyle Mayers और ओबेड मैक्यो। ये पांच ऐसा प्लेयर है जिसको आपको मेगा जी एल में C and V C try करना है, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने पूरा डिटेल में समझा दिया है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। तो अगर आपको इतना जानकारी मिल गया होगा तो आपको कोई हरा सकता है? बिल्कुल भी नहीं हरा पाएगा। आप एक तरफा विनिंग करोगे और थोड़ा सा मेहनत कर दोगे ना तो इस मैच में आपका डेढ़ करोड़ आपका होगा मेगा जी एल में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और उस वीडियो को सबसे पहले आप देख पाओगे। और हाँ, Telegram चैनल में जुड़ जाना, क्योंकि ये मेरा फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि जब तक टॉस नहीं होगा तब तक टीम में बहुत सारा चेंजिंग होता रहता है। तो उसी के आधार पर मेरा जो फाइनल टीम होगा, चाहे एस एल का टीम हो चाहे जी एल का टीम हो, वो मैं अपने Telegram में ही दूंगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जल्दी से जल्दी जुड़ जाना और मेरा फाइनल टीम देख लो। इस वीडियो के लिए जो मैंने बनाया है स्मॉल लीग के लिए बल्लेबाजी पर, वो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, आप इजी से देख लो।